स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shibli college info पे, जहां आपको मिलती है कॉलेज और यूनिवर्सिटी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन। फ्रेंड्स, Apaar Card जो बनना है वो सभी स्टूडेंट का बनना है, चाहे आप B A, B S C, B com, B B A, B C A, मतलब आप चाहे यू जी के स्टूडेंट हो, चाहे पी जी हो, या फिर आप प्रोफेशनल कोर्स के किसी भी कोर्स के में आपका एडमिशन है, आप स्टूडेंट हैं तो आपको Apaar Card बनवाना है। ठीक है, अब ये Apaar Card कैसे बनेगा, ये खुद से बना सकते हैं, आप अपने फ़ोन से बना सकते हैं, चाहे आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हों, चाहे आपका अभी इस साल एडमिशन हुआ है, अपार सभी के लिए ज़रूरी हो चुका है। तो इस वीडियो में हम आपको Apaar Card बना करके दिखाएंगे कि Apaar Card कैसे बनाया जाता है। कुछ दिन पहले मेरी वीडियो आई थी जिसमें हमने बताया था कि Apaar Card हम आपको बना करके दिखाएंगे। थोड़ा डिले हो गया है कुछ वजह से। आज इस वीडियो में आपको पूरा Apaar Card बना करके दिखाएंगे और साथ ही में दिखाएंगे कि Apaar Card को किस तरह से डाउनलोड किया जाता है। तो चलिए हम चलते हैं वेबसाइट पर, वहाँ पर आपको चीज़ों को बताते हैं। तो गूगल पे आ जाना आपको। अब यहाँ पे आपको सर्च करना ABC, तो एक यहाँ पे ABC ये जो है इसकी वेबसाइट है, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। एक सेकंड, सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इस तरह का कुछ इंटरफेस आ चुका है। अब क्या कर देना आपको, इसी पे टैप करना है फर्स्ट वाली लिंक पे। तो जैसे हम इस पे टैप करते हैं, ये आप देखिए ओपन होकर के वेबसाइट जो है आ चुकी है आपके सामने। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ें डिटेल यहाँ पे दी हुई हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस वेबसाइट पे कितने स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन हुआ है, सारी चीज़ें हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे आपको चले जाना है लॉगिन पे। ये देख रहे हैं आप यहाँ पे लॉगिन दिया हुआ है। तो लॉगिन करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलती रहे। तो देखिए जैसे हम लॉगिन पे कर रहे हैं तो अब यहाँ पे दो चीज़ें दे रही है, स्टूडेंट और यूनिवर्सिटी। अब आपको क्या करना है, आप स्टूडेंट हैं तो आपको स्टूडेंट पे टैप कर देना है। तो जैसा कि हमने स्टूडेंट पे टैप कर दिया है और ये वेबसाइट ओपन होकर के आ रही है। तो देखिए सबसे पहली चीज़, आपका डीजी लॉकर पे रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। डीजी लॉकर का आपका अकाउंट बना हुआ होना चाहिए। तो इस आईडी को बनाने से पहले आप अपना डीजी लॉकर को बना लीजिए, उसकी आईडी आप जनरेट कर लीजिए। अगर आपकी डीजी लॉकर की आईडी पहले से बनी हुई है तो उसका जो पिन होता है वो आपको पता होना चाहिए। अगर आप पिन को भूल गए हैं तो फॉरगेट पास फॉरगेट पिन करके आप उसको जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे जो जिस नंबर से डीजी लॉकर बनाए हैं उस नंबर को फिल करते हैं, साथ में पिन को फिल करते हैं, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे हम दिखाते हैं। तो जैसा कि इस पे जो मोबाइल नंबर था, जिस नंबर से डीजी लॉकर को बनाया गया था, वेरीफाई किया था, उस नंबर को फिल कर दिया और उसके साथ पिन जो था डीजी लॉकर का सिक्स डिजिट का, उसको भी हमने फिल कर दिया है। फिल करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं दो बॉक्स बने हुए हैं, उसको हमने टिक कर दिया दोनों बॉक्स पे। अब टिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाइए साइन इन पे, तो आपको साइन इन कर देना यहाँ पे। तो चलिए हम साइन इन कर देते हैं। यहाँ पे ये साइन इन हो रहा है।
कोई बात नहीं। तो यहाँ पे हो सकता है जैसे आप साइन अप करें तो फ़ौरन बन जाए, लेकिन यहाँ पे ये दिखा रहा है कि इस नंबर से दो अकाउंट बना हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका अकाउंट किस नाम से है। तो यहाँ पे आप देखिए जो हम जिस नंबर से अकाउंट बना रहे हैं तो उस नाम, उसका नाम जो है ये है एम ओ और इसके बाद स्टार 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 करके I F है लास्ट में। तो ठीक है, इसके इसके बाद हम यहाँ पे साइन इन कर देते हैं। साइन इन करने के बाद अब ये कह रहा है कि DigiLocker has sent you an O T P. अब यहाँ पे क्या है, एक ओ टी पी आया है। अब ओ टी पी को फिल करने के बाद वापस से साइन इन करना। तो चलिए ओ टी पी फिल कर लेते हैं, फिर साइन इन करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे ओ टी पी फिल हो गया। अब यहाँ पे हम कर देते हैं साइन इन। अब साइन इन हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो साइन इन होने के बाद आप ये देखिए यहाँ पे आपका जो डीजी लॉकर है उस पर आपका आधार कार्ड जो जो डॉक्यूमेंट्स फिल होंगे वहाँ पे दे देगा। तो यहाँ पे सिर्फ जो टिक लगा हुआ है वो आधार कार्ड का लगा हुआ है। अब यहाँ पे आपको क्या कर देना है, सीधा सा आप यहाँ पे देख रहे हैं अलाउ का ऑप्शन दिया हुआ, आप इसको अलाउ कर दीजिए। तो यहाँ पे अलाउ हमने कर दिया है। आप देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स, और इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस आ गया है। अब इस यहाँ पे पूछ रहा है स्टूडेंट टाइप, फिर उसके बाद पूछ रहा है inter provisional APAAR ID, roll number, ये सारी चीज़ें पूछ रहा है। तो यहाँ पे देखिए अब हम क्या कर रहे हैं, स्टूडेंट टाइप जो पूछ रहा है तो यहाँ पे हम ले लेते हैं रोल नंबर। आप इसमें से कोई सा भी ऑप्शन ले सकते हैं, रोल नंबर भी आप लगा सकते हैं, आप रजिस्ट्रेशन जो नंबर है वो भी ले सकते हैं, इनरोलमेंट नंबर भी ले सकते हैं। तो हमारे हिसाब से सबसे जो बेस्ट होगा वो दो चीज़ हो सकती है यहाँ से, एक तो रोल नंबर और दूसरा आपको जो है इनरोलमेंट नंबर। क्योंकि अगर आप यूजी में हैं तो रोल नंबर आपका सेम होता है, पीजी में तो भी रोल नंबर सेम होता है, सेम उसी तरह से इनरोलमेंट नंबर भी सेम होता है। तो हमारे हिसाब से बेस्ट जो ऑप्शन है वो रोल नंबर है। उसके बाद रोल नंबर आपने वहाँ पे फीड कर दिया। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, जो आपका यूनिवर्सिटी से रोल नंबर अलॉट हुआ होगा जिससे आप एग्ज़ाम दे रहे हैं वो रोल नंबर यहाँ पे फीड करना है। तो चलिए रोल नंबर फीड करते हैं, उसके बाद आगे हम देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो रोल नंबर है उसको फिल कर लिया। अब आगे देखते हैं यहाँ पे क्या दे रहा है। यहाँ पे बोल रहा है कि आपका जो यूनिवर्सिटी है या फिर कॉलेज है वो क्या है। पहले हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं, जैसे शिबली कॉलेज है तो देखते हैं शिबली कॉलेज है कि नहीं है। तो यहाँ पे शिबली कॉलेज नहीं दिया हुआ है। अब चलिए हम यूनिवर्सिटी सर्च कर लेते हैं, महाराजा सुहेल देव। देखिए महाराजा सुहेल देव यूनिवर्सिटी को जैसे हमने सर्च की यहाँ पे ये आ गई है, इस पर हमने टैप कर दिया है। तो महाराजा सुहेल देव यूनिवर्सिटी पे टैप कर दिया। अब इसमें पूछ रहा है कि एडमिशन ईयर, तो जैसा कि ये 2024 चल रहा है तो इससे पहले जो एडमिशन ईयर है तो यहाँ पे 2023 हो जाएगा कि इन्होंने इस यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन लिया है वो 2023 में लिया है। अब यहाँ पे हमको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे आपको अब कर देना है सबमिट। तो चलिए इसको सबमिट कर देते हैं।
इसको यहाँ पे जैसे हमने सबमिट किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिख करके आ चुका है APAAR ABC student account credit credited, यानी कि इनका जो Apaar Card है, स्टूडेंट की आईडी जो है वो बन चुकी है। यहाँ पे इनका ये जो नंबर है ये यूनिक आईडी इनका है, यूनिक नंबर है जो इन्हीं के लिए है, बाकी किसी स्टूडेंट के लिए नहीं है। तो इसको हम स्क्रीनशॉट थोड़ा सा कर लेते हैं इन फ्यूचर कि अगर हो सकता है भूल जाए उसके लिए। अब यहाँ पे लिखा हुआ गो टू डैशबोर्ड, इस पर हम टैप कर देते हैं गो टू डैशबोर्ड पे, देखते हैं क्या दे रहा है इसमें। तो यहाँ पे इनका देख लीजिए आप, सॉरी, यहाँ पे ये क्रेडिट वाला जो ऑप्शन है अब बन करके आ गया है। आप यहाँ देख सकते हैं इनका जो नाम है वो लिखा हुआ है और यहाँ पे क्रेडिट स्कोर में ज़ीरो लिखा हुआ है। क्रेडिट स्कोर में ज़ीरो का रीज़न ये है क्योंकि इनकी एकेडमिक जो क्रेडिट है वो अभी ज़ीरो है यूनिवर्सिटी की तरफ से। और यहाँ पे आप देख लीजिए इनका जो Apaar Card का जो नंबर है वो दिया हुआ है, इनका जो नेम है वो दिया हुआ है। अब चलिए इसको हम डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं कि इसको डाउनलोड कर लिया जाए अपने फ़ोन में। तो उसको डाउनलोड करने के लिए हमने आपको बताया था कि इसके लिए आपके पास डिजी लॉकर होना चाहिए। तो चलिए हम चलते हैं डिजी लॉकर की तरफ। तो हम आ गए यहाँ पे अपने डिजी लॉकर पे। तो डिजी लॉकर को हमने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे आपको क्या काम करना है, यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं ये सर्च वाला जो ऑप्शन दिखा है इस पे आपको टैप करना है। तो हमने सर्च पे टैप किया। अब सर्च पे टैप करने के बाद यहाँ पे सर्च फॉर डॉक्यूमेंट्स में का ऑप्शन आ गया है। अब यहाँ पे हम इसको सर्च कर लेते हैं, सर्च कर लेते हैं यहाँ पे A B C, A B C हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं इसको। तो देखिए सर्च करने के बाद आप यहाँ पे नीचे देखेंगे यहाँ पे लिख करके आ गया है APAAR APAAR slash A B C I D card. तो चलिए हम इसको टैप कर देते हैं। इस पर हमने जैसे ही टैप किया है यहाँ पे लिखा हुआ है मोहम्मद आकिफ और सारी डिटेल इनकी फिल हुई है। और आइडेंटिटी, आइडेंटिटी वैल्यू जो है यहाँ पे इनकी जो एग्जाम्पल के तौर पे दिया हुआ है, तो आइडेंटिटी वैल्यू में इनका जो रोल नंबर है वो फिल होगा और उसके बाद यहाँ पे जो सिलेक्ट इंस्टीट्यूट है वो फिल होगा। तो इसको भी फिल कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे इनका जो रोल नंबर है वो फिल हो गया। अब यहाँ पे एडमिशन ईयर जो है 2023 उसको फिल कर लेते हैं और इसके बाद यूनिवर्सिटी हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। तो यूनिवर्सिटी है महाराजा, महाराजा सुहेल देव, महाराजा सुहेल देव यूनिवर्सिटी। तो देखिए यहाँ महाराजा सुहेल देव यूनिवर्सिटी हमने टैप कर दिया, 2023 एडमिशन और रोल नंबर यहाँ पे स्टूडेंट टाइप में एक सेकंड यहाँ पे रोल नंबर हमने लिख लिया है। सॉरी ये तो हट गया, फिर से रोल नंबर फिल करना पड़ेगा। एक सेकंड फिल कर लेते दोबारा से।
चौबीस बीस दस सत्तर एक सौ इक्कीस।
वन टू वन एडमिशन 2023 और इसके बाद इंस्टीट्यूट जो है महाराजा सुहेल देव यूनिवर्सिटी, महाराजा सुहेल तो यहाँ पे सारी चीज़ें फिल हो गई हैं। अब हम क्या कर लेते हैं, इसको गेट डॉक्यूमेंट्स पे कर लेते हैं। देखिए जैसे ही गेट डॉक्यूमेंट्स किए, यहाँ पे आपके सामने Apaar ID Card दे दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये Apaar ID Card का बन के आ गया है ऑप्शन कि ये Apaar ID Card जो है आपका इसमें अब लॉगिन हो रहा है। तो चलिए यहाँ पे पूरा जो है पूरी तरह से लॉगिन होने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पे ये Apaar ID Card जो है वेरीफाई कर दिया है। इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन जैसे ही कर रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका जो Apaar ID Card है वो जनरेट हो गया है और ये वेरीफाई हो चुका है। अब इस नंबर से जब भी कॉलेज वाले आपको मांगेंगे Apaar ID Card, ये नंबर आपको देना होगा। ये नंबर देने के बाद आपका जो Apaar ID Card है वो कॉलेज से भी वेरीफाई कर दिया जाएगा। बस सिंपली आप इस तरह से अपना Apaar ID Card, Apaar Card या फिर यूनिक आईडी कार्ड जो है, स्टूडेंट आईडी कार्ड है, वन नेशन वन आईडी, ये सब जो भी चीज़ें हैं आप इस तरह से सिंपली तरीके से एकदम आसानी से बना सकते हैं। जो जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं वो हम आपको वापस से बता देते हैं। पहले डिजी लॉकर को वेरीफाई करने के लिए आपको चाहिए आधार कार्ड नंबर और चाहिए आपको अपना मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी। ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए और इसको फिल करते टाइम पे आपको चाहिए अपना रोल नंबर भी चाहिए, ठीक है। इसको फिल करके आप अपना जो Apaar Card है वो बना सकते हैं। बस आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. और अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें।